सब्ची विक्रेता जब बोलने लगी अंग्रेजी तो अधिकारियों के होश उड़ गए फराटेदार अंग्रेजी सुनकर कलेक्टर भी हैरान रह गए इन दोर में नगर निगम अधिकारी जब सब्ची के ठेले हटवाने पहुंचे तो सब्ची बेचने वाली PhD स्कोलर रहिसांसारी ने फराटेदार अंग्रेजी में जब अधिकारियों के सामने अपता दर्द बया किया तो वो हैरान रह गए रहिसांसारी ने कहा कि सब्ची के ठेले हटाएंगे तो अपने बच्चों को कैसे बचाएंगे रहिसांसारी ने अधिकारियों को अंग्रेजी में समझाया कि अपने बच्चों का पेट पालना सब की मजबूरी है और उसके बाद हिंदी में सरकार को भी संदेश दे दिया कि लोक नाउन में सब्ची का ठेला नहीं लगाएंगे तो किस नेता के पास जाएंगे रहिसांसारी ने बताया कि वो एक PhD स्कोलर है लेकिन कोरोना काल में नौकरी ढूलना इसलिए मुश्किल है क्योंकि उनका नाम रहिसांसारी है अच्पूल से थάकținging जो कि लोक पर साव्किया है लोकि फ्रूपयक सा कि यि Onelnा अच्पूल को वेस देखते हैं कि प्रूपयका प्रहिस प्रूपय को प्रूपयक परृप क्शिश्वार्पय कर दिया कि दिद Krाश assumption प्वाने जोप्ट इसार मिर संवे होग्या, हुश्योच्उ नथिप बर्णाथ टे को तो प्रफॉब गयोची और मुष्माग्स्य प्रहें फारिकोजिति ऑिश्पली पॉरिष चोने पॉर्षी प्सकेश। इंदोर की कलेक्टर ने रईसांसारी के दर्द को समझाओं की बात सुनी लेकिन PhD स्कोलर रईसांसारी के सवालों का जवाब वो नहीं दे पाए क्योंकि रईसांसारी की कहानी देश के सिस्टम के बड़े सच को उजागर करती है जो उस कहावत को सही साबित करता है कि राम चंदर कह गए सियासे ऐसा कल जुगाएगा हंश शुगेगा दाना कव्वा मोती खाएगा आप पिएस्टी स्कोलर रईसांसारी के सबजी का ठेला लगाने की मजबूरी पर क्या सोचते हैं कमेंट बोक्स में पिराये जरूर दें